हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं CKP study में आप सभी का स्वागत करता हूं। और मैं छोटू कुमार, जो कि आज का जो मेरा क्लास होगा, जो कि class 10th का मॉडल पेपर सोशल साइंस सामाजिक विज्ञान का जो कि मॉडल पेपर होगा। तो आप चेक किए, अगर आप 2021 में जो कि class 10th का जो कि एग्जाम देने वाले हैं तो आप इस वीडियो को जो कि शुरू से अंत तक जरूर देखेंगे, ठीक है। तो जो कि समय को ना वेस्ट करते हुए मैं सीधा क्वेश्चन पे ले चलता हूँ। मेरा फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि यूरोपीय सभ्यता का पालना किसे कहा जाता है। तो ऑप्शन ए में दिया गया इटली को, बी में फ्रांस को, सी में हंगरी को, डी में यूनान को। तो जो कि यूरोपीय सभ्यता का पालना किसे कहा जाता है, तो यूनान को कहा जाता है। ऑप्शन डी यहाँ पर मेरा बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है, आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2 करा 1917 की रूसी क्रांति के समय किस जार का शासन था। तो ऑप्शन ए में दिया गया पीटर, बी में अलेक्जेंडर का प्रथम, सी में निकोलस प्रथम, डी में निकोलस तृतीय। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा 2 का, जो कि ऑप्शन डी निकोलस तृतीय जो था 1917 की रूसी क्रांति के समय में जो कि जार का शासन चलाया करता था। ऑप्शन डी यहाँ पर मेरा बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3 कह रहा है कि वियतनाम में रहने वाले फ्रांसीसी नागरिकों को क्या कहा जाता था। तो ऑप्शन ए में है सिलोन, बी में मिलोन, सी में कोलोन और डी में इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा 3 का, जो कि ऑप्शन सी होगा। कोलोन जो था वियतनाम में रहने वाले फ्रांसीसी नागरिकों को क्या कहा जाता था, तो कोलोन कहा जाता था, ठीक है, आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4 करा किस खनिज को उद्योगों की जननी माना गया है। तो ऑप्शन ए में दिया गया मैग्नीज, बी में बॉक्साइट, सी में लोहा और डी में सोना। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा जो कि ऑप्शन सी, किस खनिज को उद्योगों की जननी माना गया है, तो लोहा को जो कि है जननी माना गया है। ऑप्शन सी यहाँ पर मेरा बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5 करा कि गोंडवाना समूह के कोयले का निर्माण हुआ था। तो कोयले का निर्माण जो कि कब हुआ था, तो ऑप्शन ए में दिया गया है 20 करोड़ वर्ष पूर्व, यानी पहले हुआ था, 20 लाख वर्ष पूर्व हुआ था, या 20,000 वर्ष, या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा गोंडवाना समूह के कोयले का निर्माण कहाँ कब हुआ था, तो 20 करोड़ वर्ष, जो कि ऑप्शन ए 20 करोड़ वर्ष पूर्व हुआ था, आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6 करा भारत में किस प्रकार की कृषि की प्रधानता है। तो भारत में किस प्रकार की कृषि की प्रधानता है, तो ऑप्शन ए में जीवन निर्वाहक कृषि से, बी में है विस्तृत कृषि से, सी में बागानी कृषि से और डी में व्यापारिक कृषि से। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा जीवन निर्वाहक कृषि, जो कि भारत में किस प्रकार की कृषि की प्रधानता है, तो ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर है, जीवन निर्वाहक कृषि से, आप इसे याद रखेंगे। Next question, question number 7, question number 7 है इनमें सत्ता की साझेदारी का एक सही लाभ क्या है। तो ऑप्शन ए में दिया गया आश्रितता एवं आंतरिक कलह में बढ़ोतरी, बी में कह रहा मतभेदों में वृद्धि, सी में कह रहा समुदायों की मध्य टकराव में कमी और डी में निर्णय लेने की प्रक्रिया में आवश्यकता विलंब। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा जो कि ऑप्शन सी, समुदायों के मध्य टकराव में कमी होने के कारण इन्हें सत्ता की साझेदारी का एक ही सही सही लाभ क्या है? तो समुदायों के मध्य टकराव में कमी होने के कारण, ऑप्शन सी यहाँ पर मेरा बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8 करा, नगर निगम के मुख्य प्रशासक को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए में है आयुक्त, बी में अध्यक्ष, सी में नगर प्रधान, डी में है नगर आयुक्त। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा 8 का जो मेरा करेक्ट आंसर होगा जो कि ऑप्शन डी, नगर आयुक्त जो कि है नगर निगम के मुख्य प्रशासक को कहा जाता है नगर आयुक्त, आप उसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9 करा, जीवन की भौतिक गुणवत्ता का सूचक है, क्या है? ऑप्शन ए में जीवन जो कि प्रत्याशा, बी में शिशु मृत्यु दर, सी में मौलिक साक्षरता, डी में इनमें से सभी। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा जो कि ऑप्शन डी, जो भी ऑप्शन में दिया गया है सभी जो कि है सही है। जीवन भौतिक गुणवत्ता का सूचक क्या है? तो जीवन प्रत्याशा भी है जीवन के लिए, शिशु मृत्यु भी जीवन का जो कि ढाल है, और सी में मौलिक साक्षरता भी जीवन का जो कि गुणवत्ता होता है। इनमें से सभी यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर होगा डी नंबर। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर जो कि क्वेश्चन में जो कि नंबरिंग देने में थोड़ा सा प्रॉब्लम था, तो यहाँ पर जो कि 20 से मैं स्टार्ट करता हूँ। क्वेश्चन नंबर 20 का रहा है, कौन सा सामाजिक वर्ग बुद्धिजीवी वर्ग के रूप में उभर कर आया था? तो ऑप्शन ए में जो कि उद्योगपति वर्ग, बी में पूंजीपति वर्ग, सी में श्रमिक वर्ग, डी में मध्य वर्ग। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा जो कि 20 का जो मेरा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, मध्य वर्ग जो था, कौन सा सामाजिक वर्ग बुद्धिजीवी वर्ग के रूप में उभर कर आया था? तो मध्य वर्ग जो कि है बुद्धिजीवी वर्ग उभर कर आया था, ऑप्शन डी यहाँ पर मेरा बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21 करा, जब हम लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तो हमारा अभिप्राय होता है, क्या होता है? तो ऑप्शन ए में स्त्री और पुरुष के बीच जैविक अंतर, बी में करा समाज द्वारा स्त्रियों और पुरुषों को दी गई असमान भूमिकाएं, सी में करा बालक और बालिकाओं की संख्या का अनुपात, डी में करा लोकतांत्रिक व्यवस्था में महिलाओं को मतदान का अधिकार न मिलना। तो ऑप्शन यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा 21 का जो मेरा करेक्ट आंसर होगा जो कि ऑप्शन बी, समाज द्वारा स्त्रियों और पुरुषों की दी गई थी, जो कि ऑप्शन यहाँ पर डी मेरा बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, यहाँ पर मेरा जो कि है ऑप्शन डी यहाँ पर मेरा बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22 करा, निम्नलिखित में कौन संघ राज्य की विशेषता नहीं है? तो ऑप्शन ए में लिखित संविधान, बी में शक्तियों का विभाजन, सी में है एक हरी शासन व्यवस्था, डी में सर्वोच्च न्यायालय। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा 22 का जो कि डी होगा, डी बिल्कुल करेक्ट है। सर्वोच्च न्यायालय जो कि है निम्नलिखित में कौन संघ राज्य की विशेषता नहीं है? तो सर्वोच्च न्यायालय संघ राज्य की व्यवस्था नहीं है, आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23 करा, बिहार में संपूर्ण क्रांति के जो कि है नेतृत्व किसने किया था? तो ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 23 है, करा बिहार में संपूर्ण क्रांति के नेतृत्व किसने किया? तो ऑप्शन ए में मोरारजी देसाई, बी में है नीतीश कुमार, सी में इंदिरा गांधी, डी में जयप्रकाश नारायण। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा 23 का जो मेरा करेक्ट आंसर होगा जो कि ऑप्शन डी जयप्रकाश नारायण जो थे बिहार में संपूर्ण क्रांति के नेतृत्व किसने किया था? तो जयप्रकाश नारायण किए थे। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 करा इनमें से कौन सी एक बात लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के अनुरूप नहीं है? तो ऑप्शन ए में है कानून के समय समानता, बी में है स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव, डी सी में कह रहा है उत्तरदायी शासन व्यवस्था, डी में कह रहा है बहुसंख्यकों का शासन। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा 24 का, जो कि 24 का जो मेरा करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए। ऑप्शन ए यहाँ पर मेरा बिल्कुल करेक्ट आंसर है, जो कि कानून की स्वच्छता समक्ष समानता जो है इनमें से कौन सा एक बात लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के अनुरूप नहीं है? तो कानून के समक्ष समानता जो कि है लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के अनुरूप नहीं है। तो ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर है, आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25 करा भारत एक लोकतांत्रिक राज्य है, निम्नलिखित में किसमें यह घोषणा की गई है? तो ऑप्शन ए में प्रस्तावना, बी में पाठ, सी में कानूनी पुस्तक, डी में है नागरिक शास्त्र। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा 25 का जो कि ऑप्शन ए होगा। ठीक है, प्रस्तावना जो कि है भारत एक लोकतांत्रिक राज्य है, निम्नलिखित में किसमें यह घोषणा की गई थी? तो प्रस्तावना में किया गया था। ओके, आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26 करा किस लोकसभा चुनाव के बाद महिलाओं की भागीदारी 10% से अधिक हो गई है? तो ऑप्शन ए में 16वीं लोकसभा, बी में 15वीं लोकसभा, सी में जो कि 17वीं लोकसभा, डी में जो कि 20वीं लोकसभा। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर होगा 26 का, जो कि 26 का जो मेरा राइट आंसर होगा ऑप्शन डी 20वीं लोकसभा जो कि है लोकसभा का चुनाव के बाद महिलाओं की भागीदारी जो कि है भागीदारी 10% से अधिक हो गई थी 20वीं लोकसभा में। आप इसे याद रखेंगे। ऑप्शन डी यहाँ पर मेरा बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27 करा है कि निम्नलिखित में कौन सा राष्ट्रीय दल है? तो ऑप्शन ए में जनता दल, बी में है DMK, सी में जो कि है लोक जनशक्ति पार्टी, डी में भारतीय जनता पार्टी। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा 27 का जो मेरा करेक्ट आंसर होगा जो कि ऑप्शन बी DMK जो कि है ऑप्शन बी यहाँ पर मेरा बिल्कुल राइट आंसर है। ऑप्शन बी निम्नलिखित में कौन सा राष्ट्रीय दल है? तो DMK जो कि है एक दल होता है। ऑप्शन बी यहाँ पर मेरा बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28 करा लोकतंत्र का प्राण किसे कहा जाता है? तो ऑप्शन ए में राजनीतिक दल, बी में है सामाजिक दल, सी में मानविक दल और डी में नागरिक दल। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा 28 का जो मेरा राइट आंसर होगा नागरिक दल जो है लोकतंत्र प्राण किसे कहा जाता है, किसे कहा गया था? तो नागरिक दल को कहा गया था। आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29 करा है कि भारत में संघ राज्य एवं राज्यों के बीच अधिकारों का विभाजन कितनी सूचनाएं में हुआ है? तो ऑप्शन ए में 3, बी में 2, सी में 4 और डी में सी में 1 और डी में 4। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा जो कि 29 का जो मेरा करेक्ट आंसर होगा जो कि बी नंबर 2, जो कि भारत में संघ एवं राज्यों के बीच में अधिकारों का विभाजन कितनी सूचनाओं में हुआ था? तो 2 जो कि है राज्यों के बीच अधिकारों में हुआ था, तो आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30 करा निम्नलिखित में कौन लोकतंत्र में रंगभेद के विरोधी नहीं थे? तो ऑप्शन ए में जो कि है मार्टिन लूथर किंग, बी में महात्मा गांधी, सी में लोकपिक जो कि धावक धोनी सीता एवं जॉन कॉलेज, डी में है जेड गुड्डी। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा 30 का जो मेरा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। ऑप्शन डी यहाँ पर मेरा बिल्कुल राइट आंसर है। जेड गुड्डी जो थे लोकतांत्रिक का रंगभेद के विरोधी नहीं थे, आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31 करा सासाराम नगर का विकास हुआ था, कहाँ हुआ था या कब हुआ था? तो ऑप्शन ए मध्य युग में हुआ था, या प्राचीन युग में हुआ था, या वर्तमान युग में, या आधुनिक युग में। तो आप जो कि आप यहाँ पर 31 का जो मेरा राइट आंसर होगा जो कि ऑप्शन बी प्राचीन युग में जो कि है सासाराम नगर का विकास हुआ था प्राचीन युग में, आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 32 करा अविभाजित बिहार में निम्नलिखित में कौन एकमात्र नियोजित नगर था? तो ऑप्शन ए में पटना, बी में मुंगेर, सी में जमशेदपुर, डी में गया। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा 32 का जो मेरा राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, ऑप्शन सी जमशेदपुर जो था। अविभाजित बिहार में निम्नलिखित में कौन सा एकमात्र नियोजित नगर था? तो जमशेदपुर था, सॉरी जमशेदपुर। ये 32 का जो मेरा राइट आंसर होगा जो कि मुंगेर, ठीक है, आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर जो कि 33 करा पटना हवाई अड्डा का क्या नाम है? तो ऑप्शन ए में जयप्रकाश अंतर्राष्ट्रीय हवाई पतन, बी में पटना हवाई अड्डा, राजेंद्र प्रसाद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, डी में करा बिहार हवाई अड्डा। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा 33 का जो कि डी नंबर बिल्कुल करेक्ट है, बिहार हवाई अड्डा। उसे पटना हवाई अड्डा का क्या नाम था? तो बिहार हवाई अड्डा था, आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 34 करा बिहार में रज्जू मार्ग कहाँ है? तो ऑप्शन ए में बिहार शरीफ, बी में है राजगीर, सी में है गया और डी में है बांका। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर होगा बिहार में रज्जू मार्ग कहाँ है? तो यहाँ पर जो 24 का मेरा राइट आंसर हो जाएगा रज्जू मार्ग जो कि बांका में है, ठीक है, आप इसे याद रखेंगे। ऑप्शन डी यहाँ पर मेरा बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार में खनिज तेल की संभवता है? तो ऑप्शन ए में हिमाचल क्षेत्र में है, या उत्तर बिहार मैदान में है, या दक्षिण बिहार मैदान में है, या दक्षिण बिहार की पहाड़ियों में है। तो यहाँ पर जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा 35 का जो कि ऑप्शन ए बिहार में खनिज तेल की संभावना है, कहाँ है? हिमालय क्षेत्र में है, हिमालय क्षेत्र में, ऑप्शन ए यहाँ पर मेरा बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो जो कि है आज का क्लास यहीं समाप्त करता हूँ, कल मिलते हैं अगले वीडियो में।